Jai Hind aspirants, I Ruby Thakur welcome you to SSBCrackExams channel and I'm here to talk about a new topic. So एक बहुत इंपॉर्टेंट आपने हेडलाइन पढ़ी होगी जो चल रहा है कि यूके के अंदर हमारा हुआ है एक कंटामिनेटेड ब्लड का स्कैंडल, और जो ये जो स्कैंडल है वो आज का नहीं है, बट यस रिपोर्ट्स और जो सारी, अ, जो भी हमारा छानबीन हुआ सब उसके बाद अब एक रिपोर्ट आई है। तो चलिए आज के पूरे लेक्चर में हम जानेंगे कि क्या था वो स्कैंडल एंड किस तरह से चीजें जो है अब फर्दर अफेक्ट हुई और गवर्नमेंट का इसके ऊपर पर्टिकुलरली क्या कहना है, करेक्ट। चलिए, so the report of an independent inquiry, किसी ने कोई पर्टिकुलर इंक्वायरी, एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कंडक्ट की गई एंड, uh, जैसे कि मैंने आपको बताया United Kingdom's contaminated blood scandal publish की गई मई 20 को ही एंड यस उसी के अंदर जो भी लोग इससे अफेक्टेड हुए हैं तो गवर्नमेंट ने अराउंड 10 बिलियन पाउंड्स का जो है कंपनसेशन, uh, की बात भी की है, ठीक है। अब हुआ क्या था, कंटामिनेटेड ब्लड से बेसिकली लेटर उसमें देखा गया था HIV और hepatitis के केसेस, ठीक है। डिटेल में देखेंगे कि बेसिकली हुआ क्या था, but yes this was the main case in between that. So report release, जैसे मैंने आपको बताया ये मुद्दा आज का नहीं है, ये मुद्दा बहुत पुराना है। सो डिकेड्स लॉन्ग यूके डिजास्टर, जिसमें अराउंड थाउजेंड्स ऑफ पीपल, 30,000 ऐसे लोग थे जिनको ये अफेक्टेड कंटामिनेटेड ब्लड चढ़ा दिया गया था। वी ऑल नो ब्लड के हमें सर्जरी जब होती है तब ट्रांसफ्यूजन की जरूरत होती है, ब्लड इंजेक्शन एंड ऑल बहुत चीजें चलती हैं। सो कंटेमिनेटेड ब्लड चढ़ाने की वजह से क्या हुआ था, यूज करने की वजह से लास्ट में हमारे साथ बेसिकली लेटर ऑन एजेस में देखा hepatitis सी, HIV, इन सब चीजों से लोगों को सफर करना पड़ा। And of course you know at the end the death is a reason done. And of course कभी भी कोई डिजीज अगर आपको इस तरह की आ जाती है सो यस यू आपका पूरा लाइफ सफर कर जाता है, correct. So results of the infected blood inquiry showed that the between 1970s and the early 1990s, over 30,000 people in Britain received this tainted blood. Around 30,000 लोगों को ये contaminated blood चढ़ाया गया था, जिससे hepatitis और HIV जैसी जो है बीमारियां फैली थी, ठीक है। अब ये जो इंक्वायरी लॉन्च की गई थी that was in the year 2070, ठीक है, जब थे Theresa May is the prime minister, उस पर्टिकुलर टाइम पे इस इंक्वायरी को लॉन्च किया गया था। सो 1970 से 1980 तक थाउजेंड ऑफ पीपल जिनको ब्लड क्लॉटिंग डिसऑर्डर हेमोफीलिया था, so this is a one type of a disorder, ठीक है, उनको जो क्या है ब्लड जो डोनेट किया गया था या जो लोगों ने ब्लड डोनेट किया था उनको वो दिया गया। एंड देखा क्या गया कि जिनको सिर्फ हेमोफीलिया था उसके बाद उनको HIV वायरस और hepatitis भी हो गया। सो पॉइंट इज हुआ क्या कि जो ब्लड उनको दिया गया, जो डोनेटेड ब्लड उनको चढ़ाया गया, वो उसके अंदर ऑलरेडी HIV का वायरस और hepatitis था। So tainted blood was also given to the people जिनको ब्लड ट्रांस, जब आपको पता है कि जब चाइल्ड बर्थ है या जब सर्जरीज चल रही है तो ब्लड लॉस बहुत ज्यादा हो जाता है, then also we need the units of the blood, and उसके दौरान भी ये ही ब्लड यूज किया गया।
अर्ली 1970s में एनएचएस, ठीक है, जिन्होंने स्टार्ट किया था नया ट्रीटमेंट फॉर द हीमोफीलिया जो था फैक्टर एट। अब फैक्टर एट जो है एक तरह का हमारे पास क्या है, ट्रीटमेंट का नाम है जो हीमोफीलिया के लिए स्टार्ट किया गया था। So this was a pharmaceutical product that was created by pooling plasma from many donors. तो इस पर्टिकुलर ट्रीटमेंट के अंदर जो प्लाज्मा है उसको इकट्ठा किया जाता था एंड फिर डोनर से जो मैक्सिमम डोनर्स थे उन सबसे इकट्ठे लेके उसके बाद जिसको हम कंसिडर भी करते हैं एज अ वंडर ड्रग, ठीक है, फिर ये किसको दिया जाता था, जो भी हेमोफीलिया या जो वेलिब्रेंट सिंड्रोम है इनसे जो ग्रस्त लोग थे जिनको जरूरत थी उस चीज की वो हम उनको दे देते थे। So the nature of factor 8 was such that even one affected donor could compromise the entire batch of the protein. ठीक है, तो ये उसकी बात थी फैक्टर 8 ट्रीटमेंट की। प्रोडक्ट को यूज किया गया was NHS, was imported from the United States, where a large volume of the donated plasma at the time came from the prisoners and the users of intravenous drugs. ठीक है, अब हुआ क्या कि जब ये ब्लड अगर आप ले रहे थे तो उस टाइम पे ब्लड मंगाया गया यूएस से, और पाया गया क्या कि यूएस के अंदर जब ब्लड को दे रहे तो ब्लड किस लोगों को दिया था, या तो होते थे प्रिजनर्स, ठीक है, प्रिजनर्स थे, या वो लोग थे जो ऑलरेडी ड्रग्स कंज्यूम करते थे। तो आप अगर आप नॉर्मली आज भी देखोगे अगर कोई ड्रग कंज्यूम करते हैं तो उस पर्टिकुलर इंसान से हम ब्लड नहीं लेते हैं। Similarly prisoners, you all know the things, ठीक है, रियलिटी चेक आपको पता है। सो यस, वहां पे भी हम नहीं ब्लड लेते, बट उस टाइम पे यही हुआ। तो most hepatitis C infections were seen in the transfusion recipient, जिनको ट्रांसफ्यूजन कराया गया था, ब्लड ट्रांसफ्यूजन जहां हुआ था वहां पे सबसे ज्यादा hepatitis सी के केसेस देखे गए। 380 children were infected with HIV, ठीक है, nearly two third of those who were infected by HIV later and the died of AIDS related illness. 380 लोग थे जिनको HIV हुआ, बच्चे थे, बच्चे, और उसमें से टू बाय थर्ड को क्या हो गया, लेटर उनकी डेथ हो गई बिकॉज एड्स तक बात पहुंच चुकी थी। An unknown number transferred HIV to their partners, a report by the Independent. Of course, we all know HIV जो है वो ट्रांसफर हो जाता है, so that's why. Report said, और क्या बातें कही कि 2400 से 5000 रेसिपेंट ऐसे थे जिन ब्लड में जिनको hepatitis सी की बीमारी हो गई। एंड एग्जैक्ट फिगर तो चलो यू ऑल नो कि नहीं, हम इस पर आइडिया लगा सकते हैं। Several reports that the school children, some as young as of the 2-year-olds, were subjected to a medical trials using the infected blood products. तो अब ये अंदाजा लगा सकते हैं कि उस पर्टिकुलर टाइम पे ब्लड के रिलेटेड जितनी भी चीजें हुई थी सारी की सारी इन्फेक्टेड ही थी, एंड उसी की वजह से इतना इशू। एंड देखिए कितने साल बाद ये सारा स्कैंडल जो है यूके का सामने आया है। देन आज ये हर एक है, चाहे बीबीसी देख लो, कहीं पे भी, this is the main headline on the UK, correct. So no doubt Rishi Sunak ने उसके लिए सॉरी भी तो कहा, बट द पॉइंट इज वही है। हालांकि ऋषि सुनाक उस टाइम पे पावर में नहीं थे, but the point is of course आज जो पावर में रहेगा उन्हीं को इस चीज का जो है वो उठाना पड़ेगा बेटा, है ना। So the doctors in the hemophilia centers used blood products even though they were widely known as like to be the contaminated. As per the reports, patients were deliberately given factor 8 so they could be enrolled in the clinical trials. There is evidence that experts called on fellow doctors to identify patients suitable for clinical trials and more specifically previous untreated patients. तो फैक्टर 8 के भी आपको भी पता है जब भी कोई हम नया एक ट्रीटमेंट लेके आते हैं, नया वैक्सीन लेके आते हैं, तो of course we need some clinical trials. और उस पर्टिकुलर टाइम पे ये किया गया, उन पेशेंट्स को बुलाया गया जो पहले अनट्रीटेड थे। एंड इसी बात में क्या हुआ कि जो अनट्रीटेड पेशेंट्स थे उनको क्या कर दिया गया, ये ही ब्लड उनके अंदर चढ़ा दिया गया। ब्लड जो भी प्रोडक्ट जो कंटामिनेटेड ब्लड था वही उसमें यूज कर लिया गया। हालाँकि 122 pupils of who attended Treloar's College between 1974 to 1987, 70 have so 75 have uh, died due to HIV and hepatitis C infections. ठीक है, similarly controversy of the time centered on the medical trials that involved so-called placebo treatments, meaning that children who thought they had been given factor 8 to prevent bleeds had in fact given a saline solution. तो पहले जो ये लग रहा था कि फैक्टर 8 के अंदर उनको ब्लीडिंग रोकने के लिए जो भी उनका प्रॉब्लम था, ठीक है, तो उसमें ब्लीड्स रोकने के लिए जो सॉल्यूशन दिया गया that was just a saline solution, correct. So the, with the belief that uh, they could lead a near normal life after the transfusion, these children engaged in rough outdoor games only to risk their lives further. तो एक तो आपने कंटामिनेटेड उसका ट्रांसफ्यूजन किया, उसके बाद आउटडोर गेम्स में भी आपने किया, तो इससे जो रिस्क था उनकी लाइफ का एंड वो हुआ है, ठीक है, ऑफकोर्स वो और ज्यादा बढ़ गया था। It was only after 1985 the all that all factor 8 products were heat treated to kill the HIV virus. However, UK blood donations were not routinely screened for hepatitis C until 1991. So 1917 से ये चलता रहा, 1991 तक प्रॉपर स्क्रीनिंग ही नहीं की जा रही थी, बिकॉज अगर आप आज देखेंगे, आज जो भी ब्लड लिया जाता है उसकी प्रॉपर स्क्रीनिंग होती है, अगर आपको कोई भी बीमारी है तो उसको ब्लड को नहीं लिया जाता है, डन, ताकि वो प्रॉपरली मेंटेन्ड हो। But yes, we are talking about that particular time. Evidence provided to the inquiry suggests that the British government chose to turn a blind eye to the situation mainly due to the financial considerations. अब यहाँ पे आता है गवर्नमेंट के ऊपर क्वेश्चन कि आपने जानबूझ के ये कि आपने आँखें बंद करी एंड आपका जो जान रीजन था दैट वाज दिस ओनली कि फाइनेंशियल कंसिडरेशंस आपने देखा। हालाँकि कुछ ऑफिशियल डॉक्यूमेंट जो कि 1990 से that cost concerns prevented the NHS from pursuing adequate testing, कि फाइनेंशियल आप कह सकते हो रिस्ट्रिक्शंस की वजह से, फाइनेंशियल की जो एक कमी थी उसकी वजह से एनएचएस ने भी एडुकेट जो टेस्टिंग चाहिए थी, कैंपेन चाहिए था, वो सब चीजें नहीं कराई गई, ठीक है, अवेयरनेस के ऊपर काम नहीं किया गया। Many warnings in the mid-1970 that blood donations from the US carried risk of viral infection. As early as 1953, the World Health Organization had warned of the hepatitis risk of associated with the mass pooling of the plasma products. So yes, this was the thing जब WHO 1953 में बोलता है इसके बारे में। Done. So does that dried plasma should be prepared from pools of between 10 to 50 donors to reduce the risk of contamination. हालाँकि उस पर्टिकुलर टाइम पे 10 to 50 नहीं था, 20 नहीं था, उस टाइम पे क्या था, बहुत सारे लोग इकट्ठे मिलके ये सब चीजें कर रहे थे। 1974 में यूएन की agency warned Britain not to import blood from the countries with a high prevalence of hepatitis such as US. तब उसको फाइनली यूएन एजेंसी ने जब वार्न किया, then another warning of the risk contracting HIV कब मिला था, 1982 के अंदर, ठीक है। सो द पॉइंट इज, अगर आपने ये सारी रिपोर्ट आपने देखी तो हमारा बात क्या है कि उस टाइम पे सिर्फ गवर्नमेंट की जो आप कह सकते हो फाइनली गवर्नमेंट ने जो ध्यान नहीं दिया, लास्ट में सफर कौन करा? सिविलियन, ठीक है जी। ऑलरेडी जिनको डिजीज था, जो हो सकता है क्योर हो जाता, ठीक है, प्रिवेंटेबल था, उसको और ज्यादा खराब कर दिया HIV और hepatitis सी जैसे बीमारियां देकर। एंड रीजन क्या था? Transfusion of the blood. So ये था पूरा का पूरा स्कैंडल। हालांकि अब तो चलो गवर्नमेंट कह रही है कि yes we are giving the this, start भी कर दिया कंपनसेशन देना, ठीक है, दिया भी गया है। बट द पॉइंट इज, इस तरह का जो आज स्कैंडल सामने आया, नो डाउट अब तो चलो हेल्थ उसमें बहुत सारी चीजें ध्यान दे दी जाती हैं, but then also this was a very big question, ठीक है, they when we are talking about the UK, they set example, correct, but yes that was all. So yes, ये जो यूके ब्लड स्कैंडल सारा का सारा चल रहा है न्यूज में, so this was the reality, correct. So that is all for this particular update. अभी आपके स्क्रीन पे कुछ कोर्सेज फॉर SSB interview, हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं, आप ज्वाइन कीजिए। We are having the courses for NDA, CDS, AFCAT, you can enroll in this particular courses. And जब भी आप एनरोल करो उस टाइम पे डिस्काउंट कोड जो कि है वॉरियर टेन, आप इसको यूज कीजिए and you will be getting the 10% off on that particular course. So that's all for the day. Thank you so much for watching this video lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।